In association with Biz Analyst by Khatabook.
नमस्कार, मैं हूं निखिल और आप देख रहे हैं The Lallantop Show. 21 फरवरी के रोज हमने राजनीतिक हिंसा और हिंसा पर राजनीति की बात की थी। आपको कर्नाटका के शिवमोगा में बजरंग दल कार्यकर्ता हर्षा की हत्या पर हो रही राजनीति के बारे में भी तफसील से बताया था और केरला के कन्नूर में राजनीतिक हिंसा के उस चरम के बारे में भी बताया था जिसमें सब कुछ लाशों की गिनती पर टिका है। आज भी हम शिवमोगा मामले की बात करने वाले हैं, लेकिन पहले आपको Ukraine लेकर चलेंगे, क्योंकि जो हो रहा है वहां वो सिर्फ Ukraine और रूस के बीच की ही बात नहीं है, उससे भारत के भी हित जुड़े हैं, सामरिक हित, ऊर्जा हित, हमारे लोग भी वहां रहते हैं। भारत किस पाले में बैठता है और किसकी आवाज़ उठाने को खड़ा होता है, उसका ताल्लुक अंतर्राष्ट्रीय संबंध और सामरिक हितों से तो होना ही चाहिए। लेकिन क्या ये फैसले उन बातों को ध्यान में रखते हुए भी लिए जाएंगे जिनकी दुहाई हम देते रहते हैं? हम उन मूल्यों की बात कर रहे हैं जो हमें संविधान से मिले हैं अपने और खुद को एक लोकतंत्र कहने का हक देते हैं। फिर Ukraine रूस विवाद पर भारत सरकार के रुख को हमें अपनी घरेलू राजनीति की कसौटी पर भी कसना चाहिए। विस्तारवाद, संप्रभुता, उग्रवाद, आतंकवाद, आंतरिक मामलों में दखल और आत्मनिर्णय के अधिकार को लेकर भारत सरकार का जो घोषित रुख है, रहा है पहले से, अभी भी है, क्या Ukraine रूस विवाद के मामलों में भी हम चीजों को उसी तरह से देख पाएंगे? ये सवाल है। हम इन सब बातों से कहना क्या चाहते हैं वो समझने के लिए आपको समझना होगा कि Ukraine में हुआ क्या है। इतना तो हम जानते हैं कि रूस ने Ukraine के पूर्व में स्थित donbas के इलाके में फौज भेजी है। Ukraine के लिए ये उसकी संप्रभुता पर हमला है, अतिक्रमण है। लेकिन रूसी राष्ट्रपति Vladimir Putin के मुताबिक ये शांति सेना है, शांति की बहाली के लिए फौज जा रही है। बात यहां तक कैसे पहुंची इसकी कहानी बहुत लंबी है और बहुत सारे उतार चढ़ावों से भरी हुई है। आप तफसील से समझना चाहते हैं तो अंतर्राष्ट्रीय मामलों पर हमारी खास पेशकश Duniadari के उन एपिसोड्स को देखना चाहिए आपको जिनमें हमने रूस Ukraine संकट की बात की है, खास तौर पर आज का Duniadari का एपिसोड। इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन के साथ चस्पा कर रहे हैं। यहां हम आपको एक बहुत छोटा रिकैप देंगे यहां जो बात हो रही है उसके लिए। आप जानती हैं कि Putin रूस में सिर्फ आंतरिक राजनीति चमकाकर ही ताकतवर नहीं हुए, उन्होंने विश्व पटल पर रूस को एक कोट अनकोट मजबूत मुल्क दिखाने के लिए भी ढेर सारे काम किए हैं या वो करते दिखे हैं। बीते सालों में रूस ऊर्जा बाजार का एक बड़ा खिलाड़ी बनकर उभरा है। रूस और Putin दोनों सोवियत संघ के विघटन से उपजी शर्म को पीछे छोड़ना चाहते हैं और इसीलिए Putin बार-बार रूस में भी एक स्वर्णिम इतिहास की बात करते हैं। वो स्वर्णिम इतिहास जब रूस एक बेहद ताकतवर और साधन संपन्न मुल्क था, जब दुनिया भर के बड़े-बड़े फैसलों में उसकी पूछ होती थी। और इस ताकत को दोबारा पाने ऑब्लिक हथियाने के क्रम में Putin अपनी पश्चिमी सीमाओं को मजबूत करना चाहते हैं, यूरोप और नाटो के बढ़ते प्रभाव से दूर रखना चाहते हैं उन सीमाओं को। दर्शक जानते ही हैं कि जैसे अमेरिका के नेतृत्व में North Atlantic Treaty Organization, NATO के नाम से नेटो भी कहते हैं, एक सैनिक गठजोड़ है, वैसे ही सोवियत संघ के नेतृत्व में वॉर्सो पैक्ट हुआ था।
वार्सा पैक्ट वार्सा शहर का नाम है। सोवियत संघ के विघटन के बाद वार्सा पैक्ट में शामिल कई देशों ने पाला बदलकर नाटो का दामन थाम लिया। मिसाल के लिए चेक रिपब्लिक हुआ, हंगरी हुआ, पोलैंड हुआ, बुल्गारिया हुआ, बड़ी लिस्ट है। रूस के नजरिए से अगर आप देखें तो उसके पड़ोसी एक एक करके उससे दूर होते जा रहे थे। जब यही सिलसिला बढ़ते हुए Ukraine तक पहुंचा तो रूस के कान खड़े हो गए। उसने आरोप लगाना शुरू कर दिया कि Ukraine नेटो की सदस्यता लेना चाहता है, यूरोप परस्त हो रहा है, अमेरिका की तरफ झुक रहा है और इससे रूस के हित प्रभावित हो सकते हैं। Ukraine में पैदा हुई अस्थिरता का फायदा उठाकर रूस ने 2014 में Ukraine के क्रीमिया प्रायद्वीप पर फौज भेजकर कब्जा कर लिया, जो ब्लैक सी में निकला हुआ है, आप मैप पे देखेंगे। इस कब्जे को दुनिया के कई देश मान्यता नहीं देते, लेकिन सब जानते हैं कि क्रीमिया पर डिफैक्टो कंट्रोल है किसका। क्रीमिया में लोगों ने रूस का स्वागत किया और इसलिए पश्चिम के न चाहते हुए भी क्रीमिया अब भी रूस के पास है। लेकिन 2014 में रूस ने सिर्फ क्रीमिया में ही दखल नहीं दिया था। रूस से लगी Ukraine की पूर्वी सीमा पर बहुत बड़े इलाके में रूसी मूल के लोग रहते हैं। ये Ukraine के नागरिक हैं, लेकिन भाषा और संस्कृति रूस वाली है। इन लोगों ने 2014 में Ukraine की सरकार से विद्रोह किया और इन्हें रूस का खुला समर्थन मिला। Ukraine की सरकार ने इन लोगों को अलगाववादी और उग्रवादी कहा, नामों को नोट कीजिए। लेकिन रूस के समर्थन के चलते इन कथित उग्रवादी, आतंकवादी, ऑब्लिक आम लोगों को किसके पहलू से देख रहे हैं उससे नाम चेंज होता है, Ukraine की सरकार हरा नहीं पाई। विद्रोहियों की ज्यादा पकड़ Donetsk और Luhansk में रही। 2014 से अब तक ही रूस के समर्थन से Ukraine की सेनाओं से लड़ते आए थे विद्रोही। लड़ाई कभी ठंडी पड़ती, कभी उग्र होती, बीच में कुछ हफ्तों की शांति भी होती, लेकिन लड़ाई खत्म नहीं हुई पूरी तरह से। Putin ने इन दो इलाकों पर रूस के संसद से प्रस्ताव पास कराकर इन्हें स्वतंत्र घोषित कर दिया है। Putin का कहना है कि वो इन स्वतंत्र इलाकों के लोगों के हितों की रक्षा के लिए फौज भेज रहे हैं। पश्चिम के देश कड़ी निंदा कर रहे हैं, लेकिन Putin को जो करना था उन्होंने कर लिया है। रूस अपने कथित स्वर्णिम इतिहास वाले रसूख के एक कदम और पास चला गया है। अब इस रिकैप के बाद आते हैं उस सवाल पर कि एक देश के रूप में हमारी रूस Ukraine विवाद और Putin की नीतियों पर क्या प्रतिक्रिया होनी चाहिए। Putin चाहे जितनी लच्छेदार बातें कर लें, क्रीमिया पर कब्जा और Donetsk Luhansk में रूसी फौज का दखल विशुद्ध विस्तारवाद है। यहां बात लोगों की चाह से ज्यादा सामरिक रूप से महत्वपूर्ण जमीन के मालिकाना हक की है और ऐसे विस्तारवाद को लेकर भारत के प्रधानमंत्री मोदी क्या राय रखते हैं, किसी से छिपा नहीं है। सुनिए 3 जुलाई 2020 को उन्होंने क्या कहा था।
विस्तारवाद का युग समाप्त हो चुका है। ये युग विकासवाद का है। तेजी से बदलते हुए समय में विकासवाद ही प्रासंगिक है।
विकासवाद के लिए ही अवसर है और विकासवाद ही भविष्य का आधार भी है।
अब 14 नवंबर 2020 का ये बयान भी सुन लीजिए, ये भी प्रधानमंत्री का ही है।
साथियों, आज पूरा विश्व विस्तारवादी ताकतों से परेशान है। विस्तारवाद एक तरह से मानसिक विकृति है और 18वीं शताब्दी की सोच को दर्शाता है। इस सोच के खिलाफ भी भारत प्रखर आवाज बढ़ रहा है। साथियों, आज भारत बहुत तेजी के साथ अपने डिफेंस सेक्टर को आत्मनिर्भर बनाने की तरफ बहुत तेजी से कदम उठा रहा है, आगे बढ़ रहा है।
प्रधानमंत्री मोदी ने ये दोनों बयान चीन के संदर्भ में दिए थे। चीन ने लद्दाख में भारत की भूमि पर कब्जा किया है, वास्तविक नियंत्रण रेखा पर वो अपनी शर्तों के हिसाब से काम कर रहा है, स्थिति को बदल रहा है, हिंसा और युद्ध का डर दिखा रहा है सैनिक जमावड़े से। इसे ही प्रधानमंत्री मोदी ने विस्तारवाद की नीति कहा था और इस विस्तारवाद को गलत भी बताया था। उन्होंने कहा इसका टाइम चला गया है। भारत के लिए उसकी संप्रभुता का मोल भी बहुत है, हम जानते ही हैं। हम कभी अपने आंतरिक मामलों में किसी भी बाहरी ताकत का दखल बर्दाश्त नहीं करते, चाहे वो विदेशी सेना का दखल हो, किसी विवाद में मध्यस्थता की बात हो या फिर ट्विटर पर अंतर्राष्ट्रीय समूहों की ओर से होने वाली आलोचना हो। याद कीजिए सीएए विरोध से लेकर किसान आंदोलन तक में भारत सरकार का रुख क्या था। भारत ने हमेशा यही कहा कि उसकी संप्रभुता का सम्मान किया जाना चाहिए, बाहर से किसी को दखल नहीं देना चाहिए। यही बात आत्मनिर्णय के प्रश्न और इनसे उपजे उग्रवाद और आतंकवाद पर भी लागू होती है। जम्मू कश्मीर से लेकर पूर्वोत्तर तक के मसलों पर भारत सरकार का रुख यही रहा है कि ये आंतरिक मसले हैं और मसले भारतीय नागरिकों के बीच में ही हैं, उन्हीं के हितों से भी जुड़े हुए हैं और इसलिए इनका निराकरण भी भारत को ही करना चाहिए। और अगर हम लोगों में कोई आपसी विवाद है भी तो भारत में एक फलता फूलता लोकतंत्र है, राजनीति की परंपरा है और सुप्रीम कोर्ट जैसे संस्थान हैं जो संविधान में निहित अधिकारों का संरक्षण करते हैं, चाहे वो अधिकार सरकार के आलोचकों या विद्रोहियों के ही हों। आत्मनिर्णय वाली बात पर भी यह लागू होती है। अगर आप मान के चलते हैं कि Luhansk और Donetsk में आत्मनिर्णय की लड़ाई चल रही तो उसको लेकर भी हमारा भारत में ये रुक रहा है। इन बातों के आलोक में किसी दूसरे देश की जमीन पर एक दशक में रूस दूसरी बार कब्जा करने जा रहा है, ऐसा प्रतीत हो रहा है। हमें सोचना चाहिए कि ये कैसा नजर आ रहा है उन सारी चीजों के आलोक में जो हमने आपको बताई हैं, जो हमारी लाइन रही है इन सारी चीजों पे। हम जानते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय पटल पर भारत का रुख भावुकता के आधार पर तय नहीं हो सकता है, लेकिन क्या हम उन बातों की तरफ पीठ दिखा सकते हैं जिनका जिक्र हमने अभी किया?
अब चलते हैं इस बहस के दूसरे पक्ष की तरफ कि रूस यूक्रेन को लेकर भारत में किस तरह की चिंताएं हैं और कोई भी राय बनाने से पहले हमें किन बातों पर गौर करना चाहिए। यूक्रेन में बड़ी संख्या में भारतीय पढ़ाई करते हैं, छात्र हैं, खासकर मेडिकल की पढ़ाई। यूक्रेन में अस्थिरता इन छात्रों का भविष्य प्रभावित करती है। डिग्री हो पाएगी कि नहीं, अगर पढ़ाई बीच में रुकती है तो इंडिया में कंटिन्यू हो पाएगी नहीं। बच्चों के माता-पिता उनकी सुरक्षा को लेकर चिंतित हैं और चाहते हैं कि बच्चों को जल्द से जल्द भारत लाने का पक्का बंदोबस्त हो। ऐसे कई छात्रों से The Lallantop ने कुछ वक्त पहले बात की थी। वो उस बातचीत का लिंक भी हम आपको डिस्क्रिप्शन में चस्पा कर रहे हैं ताकि आप देख सकें कि किन तरह की चिंताओं की हम बात कर रहे हैं। अस्थिरता के डर से दुनिया भर के बाजारों में अफरा तफरी है। दूसरा बिंदु, भारत में भी सेंसेक्स और निफ्टी दो फीसदी तक गिरे, बाद में कुछ रिकवर भी किया इन्होंने। वैसे आर्थिक संकट का डर सिर्फ भारत को ही नहीं है। रूस गैस और कच्चे तेल के अलावा बेशकीमती मेटल्स और अनाज का बहुत बड़ा उत्पादक है, एक्सपोर्टर है। ऐसे में किसी भी अनहोनी से ग्लोबल सप्लाई चेन पर असर पड़ेगा। भारत जो कि कोविड लॉकडाउन का घाटा पाटने में लगा हुआ है, उसके लिए तेल की कीमत में जरा भी उछाल, तेल फ्यूल वाला पेट्रोल डीजल, कच्चा तेल, क्रूड ऑयल, उसकी बात कर रहे हैं, अगर उसकी कीमत बढ़ती है थोड़ी भी, बहुत बढ़ चुकी है, अगर इस विवाद के चलते और बढ़ती है तो वो हमारे लिए वो बहुत बड़ी समस्या बनेगा। तेल की कीमत अंतर्राष्ट्रीय बाजार में वैसे ही आसमान छू रही है। अगर भारत को लगातार महंगा तेल खरीदने के लिए अपने डॉलर्स खर्च करने पड़े, जो हमारा फॉरेक्स है, तो हमारा घाटा और बढ़ जाएगा, रुपया और कमजोर होगा और महंगाई एक बार फिर बढ़ सकती है। तीसरे बिंदु पे आते हैं, भारत के हित यूक्रेन के बाजारों से भी जुड़े हैं। हम वहां दवाओं का निर्यात करते हैं। दूसरी ओर यूक्रेन भारत को सनफ्लावर ऑयल, इनऑर्गेनिक केमिकल्स और प्लास्टिक्स का बड़े पैमाने पर निर्यात करता है। दोनों देशों के बीच व्यापार दो से ढाई अरब डॉलर के बीच का है और हाल में इसमें काफी इजाफा हुआ है। आप इन पहलुओं को विस्तार से समझना चाहते हैं तो आज का Kharcha Pani जरूर देखिएगा, लिंक उसका भी हम डिस्क्रिप्शन में डालने वाले हैं। आर्थिक हितों के अलावा रूस से हमारे राजनयिक और सामरिक संबंध भी बहुत पुराने हैं, मजबूत हैं। सोवियत संघ के जमाने से रूसियों ने भारत का बहुत सहयोग किया है। हमने रूसी बंदूकें, टैंक्स, मिसाइल, पनडुब्बी जहाज और फाइटर जेट्स इस्तेमाल किए हैं। नौसेना का आज जो सबसे बड़ा जहाज है आईएनएस विक्रमादित्य, हमने रूस से लिया। भारतीय वायुसेना का अग्रिम पंक्ति का लड़ाकू विमान जो सबसे बड़ी संख्या में हमारे पास है, सुखोई थर्टी एम के आई, रूस से लिया। हम अपनी फौज के लिए अभी ए के टू जीरो थ्री राइफल्स बनाने वाले हैं, इन्फेंट्री के लिए रूस के साथ मिलकर बना रहे हैं। हमारा स्पेस प्रोग्राम में भी रूस ने हमारे कितनी मदद की है जानते हैं। अंतर्राष्ट्रीय पटल जैसे संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में कई बार रूस ने भारत के समर्थन में प्रस्तावों को वीटो तक किया है। तो दोस्ती बहुत पुरानी है, गाढ़ी है। इसीलिए भारत के लिए चुनना बहुत मुश्किल है कि वो किस पाले में जाए। उसके मूल्य एक बात कहते हैं जिनकी हम शुरुआत में चर्चा कर रहे थे, और उसके हित दूसरी बात कह रहे थे जिनके बारे में हमने आपको दूसरे चरण में बताया अपने आर्ग्यूमेंट्स के। वैसे भारत ने बड़ी समझदारी से किसी के भी पक्ष में दिखने से परहेज किया है। 21 फरवरी की रात सुरक्षा परिषद में जब रूस यूक्रेन विवाद की बात हुई तब भारत की तरफ से यूएन में स्थायी प्रतिनिधि टी एस मूर्ति ने कहा कि यूक्रेन रूस सीमा पर तनाव चिंता का विषय है, इससे शांति और सुरक्षा प्रभावित हो सकती है, इसीलिए प्राथमिकता तनाव के कम करने पर होनी चाहिए, आम लोगों की सुरक्षा बहाल करने पर होनी चाहिए। भारत पहले भी कह चुका है कि इस मसले का समाधान केवल कंस्ट्रक्टिव डिप्लोमेसी माने रचनात्मक राजनयिक पहलों से ही हो सकता है। भारत ने रूस का नाम लिए बगैर अपनी बात कही, इसका मतलब साफ है कि वो रूस से अपनी पुरानी दोस्ती पर कतई पानी नहीं फेरना चाहता, लेकिन ये भी चाहता है कि शांति बहाल हो और उसके हित प्रभावित न हो। ये थी बड़ी खबर। अब चलते हैं दिन की सुर्खियों की तरफ। पहली सुर्खी मोदी सरकार के एक फैसले के हवाले से है। केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने बताया है कि कई ऐप्स, वेबसाइट्स और सोशल मीडिया अकाउंट्स को ब्लॉक करने का ऑर्डर दे दिया गया है। क्यों? क्योंकि सरकार ने कहा है कि ये प्रतिबंधित संगठन सिख फॉर जस्टिस से जुड़े हैं। सिख्स फॉर जस्टिस को शॉर्ट में एसएफजे भी कहते हैं। अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट 1967, 1967, उसके तहत एसएफजे को सरकार ने जनवरी 2019 में बैन किया था, जिसके बाद कोर्ट में सरकार के फैसले को एसएफजे द्वारा चुनौती दी गई थी। फिर यूएपीए ट्रिब्यूनल ने 2020 में इस बैन को सही माना। तो इस तरह से भारतीय कानून की नजर में एसएफजे एक प्रतिबंधित संगठन है। जिन अकाउंट्स को ब्लॉक किया गया है वो पंजाब पॉलिटिक्स टीवी नाम से चल रहे थे। सरकार ने अपनी प्रेस रिलीज में बताया है कि विदेश में स्थित पंजाब पॉलिटिक्स टीवी का एसएफजे के साथ करीबी ताल्लुक है। प्रेस रिलीज के मुताबिक सरकार के पास इंटेलिजेंस इनपुट था कि Punjab politics TV channel online media का इस्तेमाल कर विधानसभा चुनाव के दौरान पब्लिक ऑर्डर यानी लोक व्यवस्था को प्रभावित करने की मंशा से काम कर रहा था। इस चैनल के अकाउंट्स का कंटेंट सामाजिक सौहार्द बिगाड़ने वाला, देश की अखंडता और राज्य की सुरक्षा को नुकसान पहुंचाने वाला था और इसीलिए आईटी एक्ट के तहत इमरजेंसी पावर्स का इस्तेमाल कर सरकार ने 18 फरवरी को इस चैनल को ब्लॉक करने का आदेश दिया। तो ये सारी जानकारी मंत्री अनुराग ठाकुर के अधीन आने वाले सूचना और प्रसारण मंत्रालय की तरफ से आई। पंजाब के विधानसभा चुनाव प्रचार में भी सिख फॉर जस्टिस का जिक्र होता आया है। पंजाब के सीएम चरणजीत सिंह चन्नी ने आरोप लगाया था कि अरविंद केजरीवाल, आम आदमी पार्टी के मुखिया, उनको सिख फॉर जस्टिस ने समर्थन दिया है। इस पर गृह मंत्री अमित शाह ने कहा था कि वो इस मामले की जांच करवाएंगे। हमने बताया है कि प्रतिबंधित संगठन है भारतीय कानून के हिसाब से। फिर 20 फरवरी को पंजाब में वोट पड़े और आज सरकार ने एसएफजे से जुड़े चैनल्स को बैन करने की जानकारी दी। दूसरी सुर्खी में बात हिजाब मामले की। कर्नाटक हाईकोर्ट में सुनवाई का आज आठवां दिन था। आज कोर्ट में कर्नाटक सरकार के वकील यानी एडवोकेट जनरल प्रभुलिंग नावादगी ने दलीलें रखी। कहा कि भारत में हिजाब के पहनने पर रोक नहीं है, लेकिन कुछ रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस हैं, जैसे संस्थानों का अनुशासन। एडवोकेट जनरल ने यह भी कहा कि सिर पर हेडस्कार्फ पहनना अनुच्छेद 25 के तहत आता ही नहीं है, यह अनुच्छेद उन्नीस एक ए के तहत आता है। तो इस तरह से पक्ष विपक्ष की बहस होती रही। आज भी कोर्ट किसी नतीजे पर नहीं पहुंच पाई। कल फिर इस मामले में सुनवाई होगी। इस बीच कर्नाटक में सांप्रदायिक तनाव बना हुआ है। बेंगलुरु पुलिस ने आज फिर शैक्षणिक संस्थानों के बाहर जुटान पर प्रतिबंध वाले ऑर्डर की मियाद बढ़ाई है।
अब मार्च 8 तक स्कूलों और कॉलेजेस के बाहर जुटने की मनाही है। कर्नाटक पुलिस की तरफ से यह आदेश 9 फरवरी को निकाला गया था, जो पहले 22 तक बढ़ा, फरवरी की 22, और आज इसे बढ़ाकर 8 मार्च तक कर दिया गया है। तीसरी सुर्खी भी कर्नाटक से ही है। शिमोगा में बजरंग दल कार्यकर्ता हर्ष ऑब्लिक हर्षा की हत्या के मामले से जुड़े अपडेट्स हैं। पुलिस ने आज कहा कि आरोपियों की पहचान कर ली गई है। कर्नाटक के एडिशनल डीजीपी प्रताप रेड्डी ने कहा कि शिमोगा के अंदर और बाहर आरोपियों की धरपकड़ के लिए टीम्स लगी हैं। कर्नाटक पुलिस का यह कहना है कि हर्षा की हत्या के मामले में कुल 6 लोगों को अब तक गिरफ्तार किया गया है, 12 से पूछताछ की जा रही है। हालांकि पुलिस ने यह नहीं बताया कि आरोपी किस संगठन या गुट से जुड़े हैं या हत्या का मोटिव एग्जैक्टली क्या था। पुलिस कह रही है कि ये चीजें आरोपियों से पूछताछ के बाद ही मालूम चलेगी। इसका मतलब साफ है कि इस घटना को सांप्रदायिक रंग देने वालों को थोड़े संयम से काम लेना चाहिए। ये जरूरी है कि हर्षा के हत्यारों को सख्त से सख्त सजा हो और ये भी जरूरी है कि शिमोगा और कर्नाटक में शांति की बहाली हो। इस बीच आज मृतक हर्षा की बहन ने भी मीडिया से बात की। उन्होंने कहा कि हर्षा मंदिरों में बतौर बजरंग दल कार्यकर्ता समाज सेवा करता था। उस रात वो घर से डिनर के लिए निकला था और फिर वापस नहीं लौटा। चौथी सुर्खी में बात एक दर्दनाक खबर की। हिमाचल प्रदेश के ऊना जिले में एक पटाखा फैक्ट्री में धमाका होने से हादसा हो गया। हादसे में 6 लोगों की मौत हो गई और 12 लोग आग से झुलस गए हैं। सभी घायलों को ऊना के एक हॉस्पिटल में भर्ती किया गया है। मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से जानकारी आई कि यह पटाखा फैक्ट्री अवैध थी। हादसे पर ऊना के डीसी ने क्या कहा, सुनिए।
और इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट से भी हमने आज इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट मांगी है कि कैसे ये फैक्ट्री यहाँ चल रही थी और उसके बाद जो भी संबंधित अधिकारी इसमें इन्वॉल्व है, अगर उसमें कहीं की भूल चूक पाई जाती है तो।
आखिरी सुर्खी में बात चुनाव की। आज प्रधानमंत्री मोदी मणिपुर में चुनाव प्रचार के लिए गए थे। मणिपुर की राजधानी इम्फाल में उन्होंने रैली की। क्या कहा, आप उन्हीं से सुनिए।
करीब 11-12 किलोमीटर का रास्ता, और मुझे ताजुब है कि इन 11-12 किलोमीटर रास्ते की दोनों तरफ ह्यूमन चेन नहीं, ह्यूमन वॉल था। इतने लोग आशीर्वाद दे रहे थे। मैं सचमुच में आप लोगों इस प्यार से, आप लोगों के आशीर्वाद से बहुत ही ऊर्जा का अनुभव करता हूं, एक नई ताकत का अनुभव करता हूं।
इससे एक दिन पहले कांग्रेस के नेता राहुल गांधी भी मणिपुर में चुनाव प्रचार के लिए गए। मणिपुर की 60 विधानसभा सीटों पर 28 फरवरी और 5 मार्च को वोट पड़ने वाले हैं। अब आखिर में कू की राय। आज हमने कू पर जनता से पूछा था कि रूस और यूक्रेन के झगड़े में भारत को किसका साथ देना चाहिए। रूस के पक्ष में मत पड़े हैं 86% और यूक्रेन के पक्ष में मत पड़े हैं 14%। अगर आप भी कूपर हमारे पोस्ट का हिस्सा बनना चाहते हैं तो कूपर The Lallantop को फॉलो कर सकते हैं। हम कूपर आपसे अलग-अलग मुद्दों पर आपकी राय भी मांगते रहेंगे। आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स या hashtag L T show on Koo के साथ कू करके भी आप बता सकते हैं। हम उसे भी The Lallantop Show में शामिल करेंगे।
अब वक्त है अंतिम विदा का, लेकिन उससे पहले भूल सुधार। 21 फरवरी के The Lallantop Show में हमने आपको केरला सीपीएम पिनरई विजयन के अपने जिले में 5 दशक से चली आ रही विभत्स राजनीतिक हिंसा के बारे में बताया था। इस खबर को बताने में हमसे एक चूक हुई, हमने जिले का नाम बताया कुन्नूर, ये गलती थी। दरअसल राजनीतिक हिंसा से प्रभावित उत्तर केरल के तटीय जिले का नाम कन्नूर है, क कु नहीं है। कुन्नूर दरअसल तमिलनाडु में है। इस जगह का जिक्र हम सबने तब सुना था जब यहाँ दिवंगत सीडीएस जनरल बिपिन रावत समेत 14 लोगों की एक हेलीकॉप्टर क्रैश में मृत्यु हो गई थी। तो कन्नूर है केरला में और कुन्नूर है तमिलनाडु में। On that note, The Lallantop Show के इस एपिसोड को हम यहीं पे खत्म करते हैं। कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। देखते रहिए The Lallantop.